Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सबके लिए वापस से एक Navratri स्पेशल स्नैक्स की रेसिपी लेके आई हूँ। आप देख रहे हैं ये है Namkeen, जिसको आप Aloo bhujiya भी बोल सकते हैं और ये आप vrat में खा सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक करके जाइएगा। और इसे आप diwali पे भी बना सकते हैं या कभी भी बना के रख सकते हैं, हेल्दी भी है। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक कप के आसपास कुट्टू का आटा लिया जो vrat में खाया जाता है। उसका आधा मैंने सिंघाड़े का आटा लिया है। दोनों ही आटा थे तो मैंने दोनों को ही बनाए। आप नमक डाल लें टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हम vrat के लिए बना रहे हैं तो और कोई फ्लेवर नहीं डाल रहे हैं। अगर आप नॉर्मल टाइम पे बना रहे हैं तो इसमें लहसुन वगैरह का पेस्ट डाल सकते हैं, लेकिन एकदम बारीक करके। अब मैं यहाँ पे उबला हुआ आलू ले रही हूँ। तो उबला हुआ आलू हमें इतना लेना है कि ये अच्छे से एक डो के फॉर्म में आ जाए। जैसे कि मैंने एक आलू डाला, अच्छे से मिक्स किया तो लगा कि थोड़ा कम है, वापस से मैं आलू डाल दे रही हूँ। इससे क्या होगा कि ये थोड़ा सा ना आ, मतलब लाइट बनेगा, खास्ता बनेगा और इसमें कुछ भी चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जिससे कि ये बहुत हार्ड बने खाने के बाद। तो इससे ये अच्छा बन जाता है। आलू में ही हमें इसको सानना है। तो जैसा देख रहे हैं एक सॉफ्ट सा डो बन के रेडी हो गया है और यही हमें करना है। उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, क्योंकि हम जब हम इसे सांचे में डालेंगे ना तो साइड में चिपकेगा नहीं, इसके लिए अच्छे से तेल लगा लीजिएगा। और कोई भी आप सांचे से इसको बना सकते हैं। मेरे पास ये चकली मेकर जो मिलता है, Aloo bhujiya जो भी चीज़ें बनाने के लिए अलग-अलग जाली रहती है, उसके उसी में मैंने डाल के इसका एक बार बारीक वाले से ही मैंने इसके सेव बना लिए हैं, तल लिए हैं। तो बिल्कुल ये बेसन के जैसे ही बनाना है आपको, जैसे बेसन के सेव बनाते बिल्कुल उसी की तरह आपको बनाना है। तो डालिएगा शुरू में तो खूब सारे झाग रहेंगे, जैसे जैसे ये सिकते हैं वैसे वैसे इसके झाग ख़त्म हो जाते हैं। दोनों साइड पलट कर हल्का गोल्डन होने तक आप इसे फ्राई कर लीजिएगा। बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और जैसा कि देख रहे हैं इस तरीके से आपको सभी को निकाल लेना है बना के, और बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगा और सच में बहुत अच्छी बनती है। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। इसको कभी भी बनाकर आप रख सकते हैं, छोटी मोटी भूख पे भी ये आप इसे खा सकते हैं चाय के साथ। इसके बाद मैं यहाँ पे मूंगफली भी भून के ले रही हूँ। तो vrat के लिए इसके लिए और कुछ मैंने नहीं लिया है। आप इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। इसको गार्लिक फ्लेवर देना चाहते हैं तो लहसुन को भी फ्राई करके इसमें डाल सकते हैं नॉर्मल डे पे। और इसे हम अच्छे से तोड़ लेंगे। उसके बाद इसके अंदर मूंगफली और थोड़े से मैंने कड़ी पत्ता भी फ्राई करके ले लिया है, उसे डाल देंगे। नमक डाल रही हूँ क्योंकि vrat के लिए तो सेंधा नमक डाल रहे हैं। आ, काली मिर्च मैं डाल रही हूँ। आप इसमें मिर्ची और आमचूर पाउडर ये सब भी डाल सकते हैं अगर खाते हैं तो। और इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। बस आप ये बन के रेडी हो गया है। इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के महीने भर आराम से स्टोर कर सकते हैं और इसे अपने खा सकते हैं। बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा। और आगे मेरी diwali की भी रेसिपीज़ आने वाली है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।